Hello friends, good morning friends. UPTET exam 2018 की जो विवादित आंसर की जारी की गई थी उसमें कुछ गलत प्रश्न थे, तो उन प्रश्नों को लेकर हाई कोर्ट ने सचिव को तलब किया है और आठ प्रश्नों के विकल्प को लेकर हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है, जिसकी सुनवाई अब बारह दिसंबर को होगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं आज का लेटेस्ट न्यूज़ है, जो गलत प्रश्न है उसको लेकर सचिव को तलब किया गया है और इसकी सुनवाई बारह दिसंबर को होगी। तो आज की लेटेस्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। आठ प्रश्नों के विकल्प को दी गई है चुनौती, कोर्ट में बारह को सुनवाई। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। टीटी 2018 में गलत सवाल पूछे पूछने को लेकर दाखिल याचिका पर हाईकोर्ट ने सचिव परीक्षा नियामक पदाधिकारी को तलब कर लिया है। अदालत ने उनको 12 दिसंबर को संबंधित प्रश्नों पत्रों के साथ व्यक्तिगत रूप से हाजिर होने का निर्देश दिया है। इस मामले में कई याचिकाएं दाखिल की गई हैं, जिनमें आठ प्रश्नों के विकल्प को चुनौती दी गई है। हिमांशु गंगवार और बयालीस अन्य दूसरी कई याचिकाओं पर न्यायमूर्ति अजीत कुमार सुनवाई कर रहे हैं। अधिवक्ता सीमांत सिंह की दलील थी कि उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती हेतु ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। इसकी अंतिम तिथि 20 दिसंबर है। इसमें वही लोग आवेदन आवेदन कर सकते हैं जो टीईटी उत्तीर्ण हों। ऐसे में याचीगण के मामले में परीक्षा नियामक पदाधिकारी शीघ्र निर्णय लें, अन्यथा याचीगण आवेदन से वंचित हो जाएंगे। कोर्ट ने प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए सचिव को 12 दिसंबर को तलब किया है। तो यहाँ पर सचिव को तलब किया गया है इन आठ प्रश्नों को लेकर। मान्य पुस्तकें प्रस्तुत कर दिए साक्ष्य। याचीगण के अधिवक्ता सीमांत सिंह का कहना है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी 2018 18 नवंबर 2018 को आयोजित की गई। 30 नवंबर को इसकी आंसर की जारी कर दी गई और 5 दिसंबर को परिणाम भी घोषित कर दिया गया। आंसर की में दिए गए उत्तरों से मिलान के बाद पता चला कि आठ प्रश्न ऐसे हैं जिनके विकल्प उत्तर सही नहीं है। इनमें से दो प्रश्नों के दो दो विकल्प हैं, अन्य प्रश्नों में भी जो विकल्प दिए गए हैं वे सही जवाब नहीं है। कोर्ट के साक्ष्य मान्य पुस्तकें प्रस्तुत कर याचीगण की ओर से साक्ष्य दिए गए हैं। इस प्रकार से शिमला सिंह की याचिका में याचिका दबा दावा है कि सीरीज ए के प्रश्न छियासठ के दो विकल्प सही हैं। याची ने सही उत्तर दिया है, मगर आंसर की में दूसरे विकल्प को सही माना गया है। याची कट ऑफ मार्क्स से सिर्फ एक अंक पीछे है। यदि उन, उनके उत्तर को सही माना जाए तो वह उत्तीर्ण हो सकते हैं और टीईटी क्लियर करने के बाद उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती में आवेदन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ अभ्यर्थी एक या दो नंबरों से पीछे रह गए हैं। तो फ्रेंड्स, ये आज का लेटेस्ट न्यूज़ था। ये न्यूज़ अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.